Namskar doston, स्वागत है आपका Techno defence update पे। तो दोस्तों, भारत की DRDO हमारे एयरक्राफ्ट की जो ग्राउंड कैपेबिलिटीज़ है उनको बढ़ाने के लिए जो साव बॉम्ब्स है उनके ऊपर काम कर रही थी, तो उसके जो काफ़ी सारे टेस्ट हैं वे हो भी चुके थे। तो जो भारत का हॉक MK-132 aircraft है और साथ में जो जैगवार एयरक्राफ्ट है, इनसे DRDO के जो स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन्स है इनका टेस्ट हो चुका था। लेकिन अब कुछ समय में ही जो भारत का Tejas एयरक्राफ्ट है उससे भी इन बॉम्ब्स का जो है टेस्ट किया जाएगा। और ये जो बॉम्ब है इनकी जो रेंज है वो 100 किलोमीटर तक है और साथ में इनकी जो रेंज है वो अलग अलग एल्टीट्यूड के ऊपर डिपेंड करती है कि आप किस एल्टीट्यूड से इन्हें जो है फायर कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप जितनी ज़्यादा हाइट से इनको लॉन्च करेंगे उतनी ज़्यादा इनकी रेंज आएगी और साथ में जितने ज़्यादा आप कम हाइट से इन्हें लॉन्च करेंगे उतनी कम इनकी रेंज होगी। और ये इजरायली स्पाइस 2000 बॉम्ब की तरह है जो कि बालाकोट एयर स्ट्राइक में भी हमने यूज़ किए थे। हालांकि उस बालाकोट स्ट्राइक को पाकिस्तान ने ये कह करके मतलब नकार दिया था कि उनके कुछ पेड़ ही गिरे थे। तो इसी तरह से उन्होंने 1971 में भी ये बोला होगा कि हमारे 93,000 जो है पेड़ वो गिर चुके हैं और जो बाग है वो दो हिस्सों में बट चुका है। तो दोस्तों, ये जो बॉम्ब है ये मेनली जो दुश्मन के रडार, बंकर, रनवे उनको यानी कि जो लॉजिस्टिक्स है उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए है और साथ में ये पिन पॉइंट एक्यूरेसी से किसी भी टारगेट को डिस्ट्रॉय करते हैं। इनके जितने भी टेस्ट अब तक हुए हैं उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट यहाँ पर दिया है और इनके 2016 से काफ़ी सारे टेस्ट जो हैं वे हो चुके हैं और सरकार ने इंडियन Airforce के लिए और इंडियन नेवी के लिए अननोन नंबर में इनके जो ऑर्डर हैं वे भी प्लेस कर दिए हैं। हालांकि ये पता नहीं है कि कितने ऑर्डर यहाँ पर दिए गए हैं। और इसके बाद DRDO इनके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले जो बॉम्ब्स हैं उनके ऊपर काम कर रही है, जो कि जैमिंग, नेविगेशन या जो दूसरी समस्याएं सामने आती है उनको खुद से दूर करने में सक्षम होंगे। तो ये Tejas पर इन्हें जब इंटीग्रेट किया जाएगा तो जो Tejas की ग्राउंड अटैक कैपेबिलिटीज़ है उनको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है बढ़ावा मिलेगा और दुश्मन की जो ग्राउंड सपोर्ट है उसको Tejas पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करने में कैपेबल होगा। तो दोस्तों, ये जो बॉम्ब है ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर एडवांटेज जो हमारा Tejas है उसको दिलाएंगे और साथ में एक और अच्छा वेपन पैकेज हम दूसरे देश को यहाँ पर एक्सपोर्ट के लिए जो है ऑफर कर सकेंगे। तो इससे भी हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पर होने वाला है। और इसके बाद राजनाथ सिंह जी की अगुवाई में आज तीनों सेनाओं के लिए जो MQ-9 reaper या जिन्हें Preditor drone भी कहा जाता है इनकी डील को फाइनल कर दिया जाएगा। और यहाँ पर लगभग जो 30 ड्रोन है उनके लिए ऑर्डर यहाँ पर प्लेस किया जाएगा और ये जो डील है ये लगभग 3 बिलियन US तक की होगी। अगर आपको रुपए में बताऊं तो आप मतलब 22,000 करोड़ के आसपास ये बैठेगी। तो तीनों सेनाओं को यहाँ पर 10-10 जो ड्रोन है वे प्रोवाइड कराए जाएंगे। और इससे पहले जो इंडियन नेवी है वो 2 ड्रोन्स को यहाँ पर ऑपरेट कर रही है, उससे भी काफ़ी ज़्यादा हमारी जो इंडियन नेवी है उसको एक्सपीरियंस मिल चुका होगा। और इसके बाद भारत पहला ऐसा देश है जो कि नाटो का मेंबर ना होते हुए भी इन ड्रोन को खरीदेगा और अमेरिका ने इन ड्रोन के लिए जो एक्सपोर्ट की मंजूरी है वो भी दे दी है। और ये ड्रोन 1700 किलोग्राम तक का जो पेलोड है वो ले जा सकते हैं। और ये कितना ज़्यादा खतरनाक ड्रोन है आप देखिए, अमेरिका ने ईरान के जो जनरल कमांडर थे कासिम सुलेमानी, उनको इसी से जो है हिट किया था। और इसके बाद ये ड्रोन 48 घंटे तक हवा में रह सकता है और साथ में इंडियन आर्मी को इनका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि इंडियन आर्मी को ही ज़्यादातर जो आतंकवाद है उसका सामना करना पड़ता है। और इसी के साथ हम नक्सली जैसे हमलों के खिलाफ भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो स्ट्राइक है उसमें ये काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। और इसके बाद इंडियन आर्मी ही आप देखिएगा इनका सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाली है तीनों सेनाओं में। और इसके बाद इंडियन Airforce और इंडियन नेवी की जो सर्विलांस की कैपेबिलिटीज़ है वे भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि ये 48 घंटे तक बिना रुके हवा में रह सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।